हाय एवरीवन, स्वागत है आपका अपने एप्लीकेशन साथ ही साथ अपने यूट्यूब चैनल CRAZY POLYTECHNIC पे। हम उम्मीद करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज हम लोग Switch Gear &Protection में सबसे लास्ट यूनिट का सबसे पहला टॉपिक Protection Of Motor के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर पूरे सेशन में हम लोग जानेंगे कि मोटर को प्रोटेक्शन कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं, मोटर में कौन कौन से फॉल्ट आ सकते हैं, कौन कौन से इक्विपमेंट की मदद से हम उस फॉल्ट को दूर कर सकते हैं, कौन कौन प्रोसेस का उपयोग करके हम उन फॉल्ट से दूर कर सकते हैं। तो जनरली इस सेशन में हम लोग टोटली पढ़ेंगे कि मोटर में हम लोग प्रोटेक्शन कैसे प्रोवाइड करते हैं। तो मोटर में जो भी हमारा फॉल्ट होगा उसको दूर करने के लिए अलग अलग इक्विपमेंट का हम लोग उपयोग करते हैं। तो जब जैसे हमारा प्रोटेक्शन की बात आता है पूरे पावर सिस्टम में, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है रिले। रिले क्या है तो उसके बारे में आपको पता है कि रिले को किसी भी सिस्टम में आप लगा देते हैं तो उस सिस्टम में अगर एबनॉर्मल कंडीशन आता है, मतलब अगर फॉल्ट आता है तो उस फॉल्ट को वो सेंस करता है और सेंस करने के बाद वो कमांड देता है किसको, सर्किट ब्रेकर को, और सर्किट ब्रेकर हमारा ऑपरेट करता है और इस तरह से जो भी सिस्टम में रिले लगा होता है उस सिस्टम को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर देता है। चाहे वो हमारा अल्टरनेटर का प्रोटेक्शन हो, चाहे हमारा मोटर का प्रोटेक्शन हो, चाहे हमारा फीडर का प्रोटेक्शन हो, चाहे हमारा बस बार का प्रोटेक्शन हो, कहीं पर भी अगर रिले को हम लगा रहे हैं तो उसका मेनली काम यही होता है, जो भी सिस्टम में वो लगा हुआ है उस सिस्टम के एबनॉर्मल कंडीशन को वो सेंस करता है, मतलब कि फॉल्ट कंडीशन को वो सेंस करता है और कमांड देता है किसको, सर्किट ब्रेकर को, और सर्किट ब्रेकर हमारा ऑपरेट कर जाता है और ओवरऑल हमारा सिस्टम जो है वो प्रोटेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग बात करें Motor Protection स्कीम, मतलब मोटर में हम लोग कौन कौन से प्रोटेक्शन टेक्निक का उपयोग कर सकते हैं, कौन कौन से हमारा फॉल्ट हो सकता है मोटर में, उसको हम लोग कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो कहता है various type of protective relay are available for protection of motor from fault. Motor को फॉल्ट से बचाने के लिए हम लोग जो है वो अलग अलग तरीके का प्रोटेक्टिव रिले का उपयोग करते हैं। कहता है this relay sense the abnormal operating condition. ये रिले जो होता है वो हमारा जो ये रिले का काम क्या होता है, तो ये हमारा जो हमारा सर्किट है उसमें ये एबनॉर्मल कंडीशन को सेंस करता है और सर्किट ब्रेकर को कमांड देता है। तो वही कहा this relay sense abnormal operating condition. ये रिले क्या है तो ये सेंस करता है एबनॉर्मल ऑपरेटिंग कंडीशन को और साथ ही साथ क्या करता है और कमांड देता है किसको, सर्किट ब्रेकर को। वही कहता है and and make the circuit breaker to trip. जैसे ही वो कमांड देगा सर्किट ब्रेकर को तो उससे क्या होगा, हमारा सर्किट ब्रेकर जो है वो ट्रिप कर जाएगा। कहता है the motor provide protection against fault in. Motor में जनरली हमारा फॉल्ट कहाँ आ सकता है, तो मोटर में हमारा दो जगह फॉल्ट आ सकता है, पहला हमारा स्टेटर और दूसरा हमारा रोटर, क्योंकि यही दोनों इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और इसी दोनों में सीवियर फॉल्ट आने का चांस होता है, मतलब higher large amount of force मतलब फॉल्ट आने का चांसेस होता है। तो इसमें हमारा कौन कौन से फॉल्ट आ सकते हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया है। तो मोटर में सबसे पहले फॉल्ट जो हमारा आता है वो बाइंडिंग का आता है और बाइंडिंग एसोसिएटेड सर्किट, मतलब बाइंडिंग और बाइंडिंग से लगा हुआ जो भी सर्किट उसमें होगा उसमें हमारा जनरली फॉल्ट आने का काम हो सकता है, फॉल्ट आ सकता है। फिर हमारा होता है एक्सेसिव ओवरलोड, अगर आप मोटर पर ज़्यादा लोड लगा दिए तब ये भी हमारा एक फॉल्ट में आता है। शॉर्ट सर्किट हो गया तब, फिर अंडर वोल्टेज, फेज अनबैलेंस, अगर फेज हमारा तीनों फेज अनबैलेंस हो गया उस कंडीशन में, या फिर सिंगल फेजिंग, मतलब यहाँ पर तीन फेज है और किसी एक फेज से वायर टूट के जो है वो दोनों फेज पर हमारा आ गया, तो उससे क्या होगा, सब एक ही एक ही तरह का करंट तीनों फेज से जाएगा, तो सिंगल फेजिंग हो गया, दो फेज तो हमारा काम ही का नहीं रहेगा। फिर हमारा होता है फेज रिवर्सल, मतलब करंट का डायरेक्शन अगर हमारा पहले इधर की ओर था, अब करंट का डायरेक्शन हमारा इधर की ओर हो गया, मतलब उल्टा हो गया, तो ये हमारा फेज रिवर्सल हो जाता है। Switching over voltage, over voltage switching, ये सब हमारा क्या है, फॉल्ट जनरली मोटर में आता है। और इन्हीं सारे फॉल्ट को हम लोग दूर करने के लिए अलग अलग इक्विपमेंट के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। कहता है the main characteristics of relay is to reduce operating time with increase in magnitude of fault current. क्या कहा, ये आप लोग जानते भी हैं, पहले भी हम लोग बहुत अच्छे से इसको पढ़े हुए हैं। कहता है कि रिले में जो रिले होता है इसका एक और बहुत बढ़िया कैरेक्टरिस्टिक्स इसका आता है, एक गुण होता है रिले का, क्या कि अगर आपका फॉल्ट का लेवल, अगर आपका फॉल्ट करंट का वैल्यू बहुत ही ज़्यादा होता है मैग्नीट्यूड में, मतलब बहुत ज़्यादा है, तब उस केस में रिले जो है वो बहुत ही कम समय लेता है ऑपरेट करने के लिए। जैसे कि आप खुद एक छोटा सा एग्जांपल समझिए कि बाय the way किसी कहीं पर कोई बिल्डिंग है जिसमें कि आग लग गया है, ठीक है। जब आग हमारा बहुत जोर का लगा हुआ रहता है तो हमको ज़्यादा फायर ब्रिगेड को बुलाना पड़ता है, ज़्यादा जल्दी हम कोशिश करते हैं कि इसको बुझाए, नहीं तो क्या होता है हमारा घर जो है वो बर्बाद हो सकता है बहुत जल्दी, हमारा जो है जो भी बिल्डिंग में आग लगा हुआ बर्बाद हो गया। लेकिन अगर कहीं एक छोटा सा, अगर आप मानिए कि कोई रूम है, रूम में किसी गैस में आग लग गया, तो उसके लिए हम लोग फायर ब्रिगेड को बुलाते हैं, आराम से धीरे धीरे करके, टाइम भी लगा तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग कर लेते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा बड़ा हमारा फॉल्ट नहीं ला सकता है। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर रिले, यहाँ पर जो हम लोग बात करते हैं, अगर बड़ा बिल्डिंग है उसमें बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ हमारा आग लगा हुआ है, बहुत हायर रेंज का आग लगा हुआ है, तो हमको वहाँ पर large amount of fire brigade को बुलाना पड़ता है ताकि उसको कम से कम समय में दूर कर सके। उसी तरीके से रिले में क्या होता है कि जैसे ही हमारा फॉल्ट करंट का वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है तो रिले बहुत ही कम समय लेता है उसको ऑपरेट करने के लिए। I think आपको ये क्लियर हो गया होगा। कहता है the various type of motor protection scheme are explained below. यहाँ पर हम लोग अलग अलग तरीके का मोटर के प्रोटेक्शन के स्कीम को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो हमारा है over current protection. Over current कब आ सकता है आप खुद सोचिए। तो ओवर करंट तभी आएगा जब हमारा मोटर में हमारा शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। शॉर्ट सर्किट होगा तो हमारा क्या होता है, लार्ज अमाउंट ऑफ करंट हमारा फ्लो करने लगता है हमारा सर्किट से, या मोटर में है तो यहाँ स्टेटर या रोटर दोनों से हमारा जो है वो एक तरह से कर सकते हैं कि लार्ज अमाउंट ऑफ करंट हमारा फ्लो करने लगेगा अगर शॉर्ट सर्किट हो गया तो किसी में भी। तो तो शॉर्ट सर्किट से प्रोटेक्शन के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग फ्यूज का उपयोग करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारा ये जो मोटर होता है वो थ्री फेज का हायर रेटिंग का मोटर है, तो यहाँ पर जो हम लोग फ्यूज यूज करते हैं वो हमारा एच आर सी फ्यूज है। अब एच आर सी फ्यूज के बारे में आप लोग बहुत अच्छे से पढ़े हुए हैं, पिछले सेशन में हम आपको पढ़ाए हुए हैं पहले के यूनिट में, तो वहाँ पर एच आर सी फ्यूज में तो आपको दिक्कत होना नहीं चाहिए। तो जनरली हम लोग यहाँ पर क्या याद कर रखेंगे कि ओवर करंट प्रोटेक्शन, मोटर में अगर ओवर करंट से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, तो हम लोग फ्यूज का उपयोग करते हैं। तो वही कहता है कि this is the basic type of protection that is employed for short circuit protection of stator winding. Stator winding में अगर शॉर्ट सर्किट होता है तो उससे प्रोटेक्शन कराने के लिए जनरली जो है हम लोग किसका उपयोग करते हैं, तो हम लोग जो उपयोग करते हैं वो फ्यूज को करते हैं। कहता है the fuse and direct acting element employed for protection of stator winding. Stator winding के प्रोटेक्शन के लिए हम लोग फ्यूज का उपयोग कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट एक्टिंग एलिमेंट का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है।
अच्छा, नेक्स्ट हमारा होता है stator overheating of motor. Overheating of motor, stator में हमारा अगर ओवरहीट हो रहा है, मतलब स्टेटर का बाइंडिंग हमारा ओवरहीट हो रहा है, तो उससे हम लोग मोटर को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे। तो ओवरहीट की बात आ गया, तो हीट में हम लोग कौन सा रिले का उपयोग करते थे, तो थर्मल रिले। तो यहाँ पर देखिए हम लोग थर्मल रिले का उपयोग करते हैं मोटर को ओवरहीटिंग से प्रोटेक्शन के लिए। जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हम अंडरलाइन कर दिए। कहता है the overheating of motor is mainly due to continuous overloading unbalance stator current. Overloading motor में कब आ सकता है, ओवरहीटिंग कब आ सकता है मोटर में, तो अगर आपका मोटर ओवरलोडिंग पर ज्यादा समय तक रन करे या हमारा स्टेटर का करंट जो है वो अनबैलेंस हो, मतलब स्टेटर का करंट जो हम लोग यहाँ पर करंट जा रहा है, ये हमारा थ्री फेज का जो करंट जा रहा है ये या, या हमारा अनबैलेंस हो, या हमारा ये ओवर हमारा जो है वो मोटर जो है वो क्या है ओवरलोडिंग कंडीशन में ज़्यादा समय तक रहे, तब उस केस में हमारा मोटर जो होता है वो ओवरहीट होता है। क्योंकि ओवर करंट अगर फ्लो करेगा, ओवरलोडिंग होगा, ओवरलोडिंग होगा तो क्या है, ओवर करंट मतलब ये तो हो गया शॉर्ट सर्किट का। लेकिन अगर ओवरलोडिंग होता है तो उस केस में हमारा करंट जो फ्लो करता है वो चार से पाँच गुना करंट ज़्यादा फ्लो करता है। अब चार से पाँच गुना करंट हमारा ज़्यादा फ्लो कर रहा है और हमारा स्टेटर स्टेटर में जो बाइंडिंग है उसमें भी तो रेजिस्टेंस होता है, तो अगर वहां पर हमारा रेजिस्टेंस होगा तो वहां पर क्या होगा, आर है और करंट का वैल्यू हमारा बढ़ रहा है, तो आई स्क्वायर आर लॉसेस तो उसमें होगा। और जब ये आई स्क्वायर आर लॉसेस होगा तो ये लॉसेस कौन सा लॉसेस है, तो हीट लॉसेस है, तो उससे क्या होगा, हमारा ओवरऑल जो स्टेटर का बाइंडिंग है वो गर्म होने लगेगा। अब हमारा बाइंडिंग अगर गर्म होगा तो क्या होगा, इंसुलेशन फेलियर होने का चांसेस है, जिसके कारण कि वहां पर वो शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो इसीलिए उसको प्रोटेक्ट करना बहुत ही जरूरी है। तो जनरली जो हमारा ओवर हीटिंग होता है वो ओवरलोडिंग लंबे समय तक रहा तब, या हमारा स्टेटर करंट अनबैलेंस नेचर का होगा तब हमारा ओवरलोडिंग ओवर हीटिंग होने का चांसेस बनता है। कहता है the for complete protection, complete protection के लिए three phase motor should have overload element in each phase. हम लोग क्या करते हैं कि इससे प्रोटेक्शन के लिए हम लोग जो है वो थ्री फेज मोटर में थ्री फेज हम लोग जो है वो ओवरलोड एलिमेंट को हर एक फेज में लगा देते हैं। हर एक फेज में हम लोग क्या करेंगे, एक ओवरलोड एलिमेंट को लगा देंगे। Thermal relay is mainly use for protection of motor from overheating. Generally जो हम लोग यूज करते हैं प्रोटेक्शन के लिए वो हम लोग थर्मल रिले का उपयोग करते हैं ओवरहीटिंग से प्रोटेक्शन के लिए। तो ये हमारा दूसरा पॉइंट हो गया, दूसरा मेथड। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा है rotor overheating protection. Rotor overheating protection कहाँ हो सकता है, तो पहले आपको मोटर को याद करना होगा। मोटर हम लोग दो तरीके के पढ़े थे, एक हम लोग पढ़े थे स्लिप रिंग और एक हम लोग पढ़े थे हमारा दो तरीके का था रोटर हमारा वहां पर। एक हमारा होता था क्या, एक हमारा था स्क्वायरल केज रोटर और एक हमारा था स्लिप रिंग रोटर, जिसमें कि स्लिप रिंग में हमारा क्या होता था, बाइंडिंग होता था, और हमारा जो स्क्वायरल केज था उसमें लोग कंडक्टर बार का उपयोग करते थे। एसी मशीन याद करिए, वहां पर आपको दो तरीके का रोटर हम लोग मोटर में बताए थे। तो उसमें से हमारा ये जो रोटर ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन है ये हम लोग किस में देंगे, तो जहां पर बाइंडिंग होगा वहीं पर तो हमारा ओवर हीटिंग होगा। तो जनरली बाइंडिंग हम लोग किस में करते थे, तो स्लिप रिंग टाइप रोटर में हम लोग उपयोग करते थे। तो ये जो हमारा प्रोटेक्शन है वो हमारा स्लिप रिंग या वुंड रोटर टाइप उसी को कहते थे, उसमें हम लोग इसका उपयोग करते हैं। मतलब जिसमें वुंड रोटर मोटर रोटर है, मतलब वुंड रोटर मोटर है, तब उस केस में हम लोग जो है वो वहां पर ओवर हीटिंग से प्रोटेक्शन के लिए वहां पर हमको रिक्वायरमेंट होगा।
तो कहता है कि the rotor overheating protection is more likely to occur in wound rotor motor. Rotor में ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन प्रोवाइड अगर हम लोग करते हैं तो वो जनरली कहाँ होता है, तो वो हमारा वुंड रोटर मोटर में होता है, क्योंकि यहाँ पर रोटर में हमारा बाइंडिंग होता है, ना कि हमारा कंडक्टर बार होता है। कहता है the increase in rotor current, अगर रोटर करंट इंक्रीज हो रहा है is reflected on stator current, अगर रोटर करंट हमारा इंक्रीज हो रहा है तो वो हमारा स्टेटर करंट पर भी रिफ्लेक्ट डालता है, मतलब उसको भी प्रभावित करता है। And stator over current protected by and stator over current protected thereby act, तो इसके कारण क्या होता है कि हमारा स्टेटर का ओवर करंट से हमको फिर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना होता है। कहता है the setting of stator over current relay, जो स्टेटर पर हम ओवर करंट रिले को लगाते हैं उसका सेटिंग हम इस ऐसा करते हैं कि जो इसका फुल लोड करंट होगा उस मोटर का, उसका हम लोग वन पॉइंट सिक्स टाइम उसको रखते हैं, और इसी से हमारा जो है वो ये रोटर फॉल्ट को वो सेंस कर लेता है और ऑपरेट कर जाता है। रोटर में हमारा डायरेक्टली कुछ नहीं होता, हमारा जो कुछ भी होता है वो स्टेटर पर होता है, लेकिन रोटर में जो हमारा जब वहां पर फॉल्ट आता है तो उससे हमारा क्या होता है, स्टेटर भी प्रभावित होता है। जब स्टेटर प्रभावित होता है तो उसमें जैसे ही स्टेटर का लोडिंग जो है वो वन पॉइंट सिक्स टाइम्स ज्यादा हो गया ओवर ओवर करंट, तब उस केस में रिले हमारा ऑपरेट कर जाता है। वही कहता है the setting of the stator over current relay generally in order to one point six time of full load current, full load current का वन पॉइंट सिक्स टाइम हमारा ज्यादा होता है। This is enough to detect rotor fault, ये एनफ होता है रोटर फॉल्ट को डिटेक्ट करने के लिए। और रोटर फॉल्ट को डिटेक्ट कर लेगा, जैसे डिटेक्ट करेगा तो ये हमारा मेन सप्लाई स्टेटर का सप्लाई को ही कट कर देगा। जब स्टेटर पर सप्लाई ही नहीं आएगा तो रोटर रोटेट नहीं करेगा, ओवरऑल मोटर हमारा प्रोटेक्ट हो जाएगा। बहुत ही शानदार और बेसिक सब पॉइंट है। फिर हमारा आता है अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन। अगर वोल्टेज हमारा कम होगा तब उससे मोटर को कैसे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे। तो कहता है कि जब हमारा जो हमारा मोटर जो है वो अंडर वोल्टेज कंडीशन में होगा तब उस केस में क्या होगा, तो कहता है the motor draw excessive current when operated on under voltage. जब मोटर हमारा अंडर वोल्टेज में ऑपरेट करता है तब उस केस में क्या होता है, वो ज़्यादा करंट को है वो ड्रॉ करता है, हमारा जो सप्लाई जहाँ से दे रहे हैं वहाँ से वो ज़्यादा करंट को हमारा खींचने लगता है, ज़्यादा करंट लेने लगता है। अब जब ज़्यादा करंट लेगा तो वहाँ पर क्या होगा, हमारा उस तरह से हीटिंग भी बन सकता है। कहता है so under voltage protection can be provided by overload devices और टेम्परेचर सेंसिंग डिवाइसेस। इसलिए हम लोग जो है वो यहाँ पर अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए हम लोग ओवरलोड डिवाइसेस जो उपयोग किए थे उसका उपयोग भी कर सकते हैं और साथ ही साथ टेम्परेचर सेंसिंग डिवाइसेस का भी उपयोग कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि क्या बोले, जैसे ही हमारा मोटर अंडर वोल्टेज कंडीशन में जाएगा तो ये लार्ज अमाउंट ऑफ करंट को खींचेगा। जब लार्ज अमाउंट ऑफ करंट को खींचेगा तो वहां पर आई स्क्वायर आर लॉसेस होगा। आई स्क्वायर आर लॉसेस मतलब क्या हो गया, हीट। तो जैसे ही हीट आएगा तो वहां पर टेम्परेचर सेंसिंग डिवाइसेस होना चाहिए, जैसे कि हमारा थर्मल रिले, तो थर्मल रिले उसको सेंस कर लेगा और ऑपरेट कर जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे लास्ट टॉपिक जो इसमें बचता है वो हमारा होता है reversal of phase protection. Phase protection मतलब अगर हमारा फेज का रिवर्सल हो गया, मतलब मोटर पहले जो था वो अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा था, अब उसमें क्या आ गया कि उसमें फेज का रिवर्सल हो गया, तो मोटर जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करने लगा।
अब जब मोटर को रोटेट करना था क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, तो ये भी तो हमारा फॉल्ट है और ये बहुत बड़ा फॉल्ट होता है। तो इस फॉल्ट को दूर करने के लिए हम लोग कुछ टेक्निक का उपयोग करते हैं, उसके बारे में हम लोग अब डिस्कस करेंगे। जनरली जो ये प्रॉब्लम हमारा आता है, ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकता है किसमें, तो जहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का जहाँ उपयोग करते हैं वहाँ पर। अब पता चला कभी कभी आप भी देखते होंगे न्यूज में, ओला में ओला जो बाइक आता था उसमें क्या देखते हैं कि एक्सीलेटर मार रहा है आगे जाने के लिए और मोटर जो हमारा बाइक है वो पीछे की ओर मूव कर रहा है, तो वो क्या होता है, फेज रिवर्सल के कारण होता है। जैसे अगर ट्रेन को चलाना है, ट्रेन को चलाना है हमारा आगे की ओर, और ट्रेन इसमें क्या हो गया, सप्लाई जैसे ही दिए ट्रेन पीछे की ओर रन करने लगा, क्योंकि वहां पर फेज रिवर्सल था। तो ये तो हमारे लिए अच्छा नहीं है, वो तो खतरनाक ही हो सकता है, बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है। तो वही कहता है the phase reversal is dangerous in some case. Phase reversal जो है वो कुछ केसेस में डेंजरस होता है, सच एज एलिवेटर। एलिवेटर में अब पता चला कि हमको जाना है ऊपर, बटन दबाए दूसरा फ्लोर पर पहुंच के ग्राउंड फ्लोर पर, तो दिक्कत है। ओवरऑल इसमें दिक्कत भी हो सकता है क्योंकि मोटर जो है वो रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, तो कुछ भी हो सकता है, कोई भी दिक्कत आ सकता है। क्रेन्स हो गया, वेस्ट हो गया, ट्राम्स हो गया, रेलवे जिस समय जनरली यूज होता है वहां पर फेज रिवर्सल से बहुत बड़ा दिक्कत हो सकता है। कहता है in such case the reversal phase protection must be provided. इस केस में हमको फेज रिवर्सल से प्रोटेक्शन देना बहुत ही जरूरी है। तो कहता है the phase reversal relay is based on the electromagnetic principle, consist of disc motor driven by magnetic system. ये आप लोग देखे थे, पावर रिले हम लोग पढ़े थे, तो उसमें रिवर्स पावर रिले हमारा था, वो क्या कर रहा था, तो जैसे हमारा डायरेक्शन चेंज हो रहा था करंट का या हमारा फेज उसमें सप्लाई जो जा रहा था उसका डायरेक्शन चेंज होने के कारण रिले जो है वो ऑपरेट करता था, मतलब डिस्क एनर्जाइज होता था, डिस्क पर हमारा फ्लक्स ओवरऑल एडी करंट आता था और वो हमारा जो उस पर टॉर्क आता था और डिस्क रोटेट करता था, रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट करता था, जिससे कि हमारा सर्किट को ट्रिप कर देता था, कमांड देकर सर्किट को ट्रिप कर देता था। तो उसी प्रोसेस को हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे फेज रिवर्सल से प्रोटेक्शन के लिए। उसमें क्या था, अगर करंट हमारा सही डायरेक्शन में जाता था तो हमारा जो डिस्क था वो ऑपरेट नहीं करता था, लेकिन करंट जैसे हमारा रिवर्सल में जाता था, गलत डायरेक्शन में या उल्टा डायरेक्शन में जाता था, तो वो हमारा जो डिस्क था वो हमारा रोटेट करने लगता था और रोटेट करके सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट कर देता था। अगर आपको पिछला सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तब आपको यहाँ पर दिक्कत नहीं होगा, याद आ रहा होगा हम किसके बारे में कह रहे हैं, ठीक है। तो वही कहता है कि phase reversal is based on the electromagnetic principle, consist of a disc motor driven by magnetic system, ठीक है। The for correct phase sequence, correct phase sequence के लिए disc experience a torque in positive direction. जब वो करेक्ट फेज सीक्वेंस होता है तो डिस्क पर जो हमारा है वो पॉजिटिव डायरेक्शन में हमारा टॉर्क लगता है, and therefore kept the auxiliary contact close, जिससे हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट जो होता है वो क्लोज होता है। In the occurrence of phase reversal, लेकिन जैसे हमारा फेज रिवर्सल होता है the torque acting on the disc reverse, तो टॉर्क जो हमारा एक्शन जो टॉर्क लगता है डिस्क पर वो रिवर्स डायरेक्शन में लगता है, and the disc start rotating in opposite direction, जिसके कारण कि जो डिस्क है वो अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करने लगता है, and hence open the auxiliary contact, और ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट को ओपन कर देता है।
ठीक है। Thus the magnetic coil of the stator can be de energize, जिससे हमारा मैग्नेटिक कॉइल जो होता है स्टेटर का वो हमारा डी एनर्जाइज हो जाता है और circuit breaker can be tripped, और सर्किट ब्रेकर हमारा ट्रिप हो जाता है। इसमें कुछ नहीं, जो हमारा पावर रिले हम लोग पढ़े थे डायरेक्शनल रिवर्स पावर रिले, तो वही उसी का जनरली हम लोग उपयोग करते हैं। इसमें हमारा क्या होता है, तो अगर हमारा सही डायरेक्शन में करंट मूव करेगा तो वो हमारा उसी डायरेक्शन में रोटेट करेगा, रिवर्सल में जैसे ही मूव करेगा तो वो रिवर्स डायरेक्शन में मूव करेगा, जैसे ही रिवर्स डायरेक्शन में मूव करेगा कॉन्टैक्ट को ओपन कर देगा, कॉन्टैक्ट को ओपन करेगा तो क्या होगा, हमारा जो है वो सर्किट ब्रेकर को कमांड चला जाएगा। सर्किट ब्रेकर को अगर कमांड जाएगा तो उससे हमारा क्या होगा, तो हमारा सर्किट ब्रेकर जो है वो ऑपरेट कर जाएगा। जैसे सर्किट ब्रेकर हमारा ऑपरेट करेगा हमारा जो है वो पूरा ओवरऑल मोटर का प्रोटेक्शन हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का सेशन। I think इस सेशन में आपको कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए और बहुत ही बेहतरीन वे में आप लोग Protection Of Motor के बारे में या Motor Protection को अच्छे से समझ लिए होंगे कि कौन कौन से फॉल्ट इसमें आ सकते हैं और कौन से फॉल्ट को किस प्रोसेस से, किस मेथड से, किस रिले से, किस हमारा जो इक्विपमेंट से हम लोग उसको दूर कर सकते हैं, ये आपको क्लियरली पता चल गया होगा। तो ये था हमारा आज का सेशन। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में एक नए कंटेंट के साथ, एक नए जोश के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखिएगा।